तो बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे doe की तरफ से प्रोवाइड किए गए मिशन मैथमेटिक्स प्रैक्टिस पेपर 2 को, जो कि सेशन 2023-24 के लिए है। 40 नंबर का लेटेस्ट आया हुआ है। ठीक है, हिंदी मीडियम में PDF provide किया गया, तो हिंदी मीडियम में सॉल्यूशन को देखेंगे। इससे पहले प्रैक्टिस पेपर दोनों मीडियम में अपलोड है, साथ में सभी चैप्टर के मोस्ट इम्पोर्टेंट असेसमेंट अपलोड हैं जो कि doe की तरफ से प्रोवाइड किए गए हैं दोनों मीडियम में। तो कमेंट में लिंक मिलेगी, देख लो। इसमें भी सेम पूरे क्वेश्चन वही रिपीट हुए हैं जो आप ऑलरेडी प्रैक्टिस पेपर असेसमेंट में कर चुके हो। ठीक है, क्वेश्चन पे आ जाओ। खंड आ, प्रश्न 1 से 8 बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, प्रत्येक प्रश्न 1 अंक का है। क्वेश्चन 1, संख्या रेखा पर प्रत्येक बिंदु दर्शाता है एक अद्वितीय वास्तविक संख्या को, या फिर एक प्राकृतिक संख्या को, या फिर एक परिमेय संख्या को, या फिर एक अपरिमेय संख्या को। तो राइट आंसर आपका ए है, एक अद्वितीय वास्तविक संख्या को। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन, निम्न में से क्या त्रिभुज की सर्वांग समता का नियम नहीं है? SAS है, ASA ये भी है, SSS ये भी है, SSA ये नहीं है। ठीक है, तो नहीं है, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला, यदि x plus 2 x square minus k x plus 14 का गुणनखंड है तो k का मान होगा। ठीक है, सॉल्यूशन तो यहाँ से देख लो आंसर 1 में ए ऑप्शन राइट है, 2 में बी। आंसर 3 देखो, x plus 2 बराबर 0 के रखेंगे तो x बराबर प्लस 2 इधर आएगा माइनस का हो जाएगा। ठीक है, अब बहुपद लिख लो, जहाँ जहाँ पर x है आपको माइनस 2 रखना है। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन जरूर मिलेगा, ध्यान रखना। तो x पर माइनस 2 का स्क्वायर के x पर माइनस 2 प्लस 14 बराबर 0। ठीक है, आगे माइनस 2 का स्क्वायर करोगे प्लस 4 आएगा, ये माइनस माइनस प्लस 2 के हो जाएगा, प्लस 14 बराबर 0। 14 में 4 मिलाओ 18 प्लस 2 के बराबर 0, तो 2 के बराबर 18, इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, निशान बदल जाएगा, तो के बराबर माइनस 18 बटे में 2, तो भाग करने पर आपको मिलेगा माइनस 9, 2 नीम 18। ठीक है, आंसर थर्ड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन, दी गई आकृति में PM की लंबाई होगी, ये हमको निकालना है। सॉल्यूशन देखो, आंसर देखो ध्यान से, यहाँ पर PM निकालना है। सबसे पहले त्रिभुज OPL में ध्यान से देखो, मैंने दोनों मीडियम में लिखा है क्योंकि सेम क्वेश्चन है तो इंग्लिश मीडियम में भी लिख दिया था। ठीक है, प्रैक्टिस पेपर 2 का है। ठीक है, तो त्रिभुज OPL में, OPL में ध्यान से देखो, ये 90 का है तो इसके जस्ट सामने क्या हो जाएगा, ये कर्ण। ठीक है, क्लियर है। तो कर्ण आपका 5 है और ये क्या हो जाएगा, आधार, ये हो गया लंब। ठीक है, तो हमको निकालना क्या है, लंब। सबसे पहले ये निकालेंगे। ठीक है, तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओ लंब का, रूट में कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर। तो कर्ण पर 5 का स्क्वायर, आधार पर 3 का स्क्वायर कर दोगे यहाँ पर। ठीक है, तो 5 का स्क्वायर 25 माइनस 3 का स्क्वायर 3 3 9 आएगा, घटाने पर 16, 4 गुणे 4 4 निकल आएगा। ठीक है, ये आपको मिल जाएगा 4। अब ध्यान से देखो, त्रिभुज OPL इसमें और OPM में, नीचे वाले में। ठीक है, ध्यान से देखो, तो POL ये इक्वल होगा POM के, इसके ये क्वेश्चन में दिया है। ठीक है, यहाँ पर सिंबल से दिखाया गया है। इसी प्रकार एंगल L equal होगा एंगल M के, 90 दिया है, यहाँ पर लिख दिया। ठीक है, और दोनों में OP equal OP common है, यानी कि उभयनिष्ठ है, तो दोनों त्रिभुज आपस में क्या होंगे, सर्वांगसम। इसलिए त्रिभुज OPL सर्वांगसम त्रिभुज OPM के, किस रूल से, ASA, angle, दो एंगल इक्वल हैं और एक साइड। ठीक है, एंगल साइड एंगल रूल से, यानी कि कोण भुजा कोण। अतः ये 4 आया था तो PL equal PM के निकलेगा, ये भी 4 आ जाएगा CPCT rule से। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, यदि किसी सतत बारंबारता वितरण में किसी वर्ग अंतराल का वर्ग चिन्ह 15 और निम्न वर्ग सीमा 13 है तो उच्चतम वर्ग सीमा होगी। ठीक है, सॉल्यूशन देखो, आंसर नंबर 5, माना उच्च वर्ग सीमा x है। ठीक है, वर्ग चिन्ह कितना है 15, तो निम्न वर्ग सीमा प्लस उच्च वर्ग सीमा का प्लस करके आधा करते हैं तो वर्ग चिन्ह आता है। तो निम्न 13 दिया है, उच्च x माना तो 13 प्लस x, इसका आधा करोगे बराबर किसके होगा 15 के। आगे बटे 1 लगाकर क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो 13 प्लस x का 1 से होगा सेम आएगा, 15 का 2 से हो जाएगा 30 आ जाएगा। ठीक है, नंबर को नंबर की तरफ भेजो, 13 इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, माइनस करने पर x का मान मिलेगा 17, जो कि उच्च वर्ग सीमा हो जाएगी, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 6, बहुपद 5x minus 4x² plus 3 का मान क्या होगा जब x बराबर -1 हो। ठीक है, तो ध्यान से देखो, तो सॉल्यूशन देखो इसका, लिख दिया 5x minus 4x² plus 3, जहाँ जहाँ पर x है -1 रख दो, ठीक है। तो 5 माइनस 1 माइनस 4 x पर -1 का स्क्वायर प्लस 3, ये आ जाएगा -5, ये माइनस, इधर -1 का डबल टाइम मल्टीप्लाई करोगे तो +1 हो जाएगा, +1 का 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो -4 ही आएगा, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे +3, आगे ये माइनस माइनस प्लस तो -9 हो जाएगा, +3, आगे सॉल्व करोगे तो -6 आ जाएगा, ठीक है। आपका आंसर तो इसमें ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन 7, दी गई आकृति में एंगल POR और एंगल ROQ कौन सा युग्म बनाते हैं? ये कौन सा युग्म बना रहे हैं? तो रैखिक युग्म है, ठीक है, सी ऑप्शन हो गया। अगला, ये सभी क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस पेपर और असेसमेंट से ही हैं, सेम वही क्वेश्चन, ठीक है। अभिकथन, बहुपद px बराबर 6x minus 1/7 एक रैखिक बहुपद है, बिल्कुल सही। कारण, रैखिक बहुपद का सामान्य रूप ax plus b है, बिल्कुल सही, इसीलिए ये क्या है, रैखिक है, क्योंकि x की पावर यहाँ पर 1 है, ठीक है, इसीलिए ये रैखिक है, यानी कि कारण अभिकथन की व्याख्या कर रहा है, तो यहाँ पर आपको ए ऑप्शन लगाना है। अभिकथन और कारण दोनों सही हैं और कारण अभिकथन की सही व्याख्या है, ठीक है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, 5√3 माइनस 3√12 प्लस 2√75 का मान ज्ञात कीजिए। सॉल्यूशन देखो, आंसर नंबर 9 क्वेश्चन लिखा गया, ठीक है। 5√3 सेम लिखा, 3 पे 3, 12 का एलसीएम निकालो तो लिख सकते हैं 2 गुणे 2 गुणे 3, 2 दूना 4 3 12, ठीक है, प्लस और प्लस 2 पे 2, रूट के अंदर 75 का एलसीएम निकालो तो आएगा 3 गुणे 5 गुणे 5, यानी कि मल्टीप्लाई करोगे तो 75 मिलेगा, 3 पचे 15 पचे 75, ठीक है। अब ध्यान से देखो, ये सेम लिखा गया, इसमें बनेगा पेयर 2 का, एक बाहर निकलेगा एक फिनिश हो जाएगा, तो बाहर 3 गुणे 2 हो जाएगा, रूट में 3 बचेगा, ऐसे लिख दिया गया, प्लस इधर भी 2 लिखा गया, इसमें पेयर बनेगा 5 का, एक बाहर आएगा एक अंदर फिनिश हो जाएगा, तो 2 गुणे 5 अंदर √3 बचेगा, ऐसे लिखा गया, ठीक है। आगे 5√3 सेम, 3 दूना 6 √3 प्लस 2 पंचे 10 √3। अब सब कुछ सेम है, √3 √3 √3, तो ध्यान से देखो, ये प्लस का है, ये प्लस का है, जुड़ेगा 10 √3 में 5 √3 प्लस होगा 15 √3 हो जाएगा, लिख दिया गया। माइनस 6 √3 सेम लिखा गया। अब 15 में से 6 माइनस करोगे क्योंकि √3 √3 सेम है, तो आएगा 9 √3, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, दो संपूरक कोण 2:7 के अनुपात में है, कोणों का माप ज्ञात कीजिए। सॉल्यूशन देखो। आंसर नंबर 10, अनुपात है 2:7, माना कोण 2x 7x है। जब भी अनुपात में कोई चीज़ हो तो आप x मान लेना। ठीक है, आपको एक क्वेश्चन ऐसा ज़रूर मिलेगा, या तो चतुर्भुज से रिलेटेड होगा या फिर आपको बेलन, शंकु, गोला या फिर त्रिभुज से रिलेटेड होगा, अनुपात वाला ध्यान रखना। ठीक है, तो कह रहा है संपूरक कोण है, तो संपूरक कोणों का योग कितना होता है 180, तो 2x plus 7x बराबर 180 के होगा। साइड में रीजन लिख दो, संपूरक कोण 7 2 9x बराबर 180, तो x बराबर 180/9, डिवाइड करोगे तो 9 दूना 18 यानी कि 20 आ जाएगा। ठीक है, 0 लग जाएगा, यानी कि 9 एकम 9, 9 दूना 18, 0 साथ में लगा दो, 20 मिलेगा आपको x की वैल्यू। लेकिन ये हमारा आंसर नहीं है। हमने पहला कोण 2x माना है, तो कोण बराबर 2x, 2 पे 2, x पर x की वैल्यू रखो 20, कितना आ गया 40। दूसरा 7x है, तो 7 पे 7, x पर रखो 20, तो 7 को 20 से गुणा करो 140 आ जाएगा। ठीक है, आंसर 10 हो जाएगा। दोनों कोणों का मान आएगा 40 और 140, प्लस करने पर 180 ही होगा, जो कि संपूरक कोण की वैल्यू होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, सिद्ध कीजिए कि एक ही रेखा पर लंबवत दो रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होती हैं। सॉल्यूशन, आंसर नंबर 11, डायग्राम इस प्रकार से बनेगा। ठीक है, दिया है M, ये जो M है ये लंब है किस पर, L पर। ठीक है, और N भी लंब है किस पर, L पर लिखा गया। सिद्ध करना है M समांतर है N के, यहाँ पर लिखा गया। ठीक है, प्रमाण ध्यान से देखो, M लंब है L पर, इसलिए इसे मान लेते हैं एंगल 1 और इसे मान लेते हैं एंगल 2, इसलिए एंगल 1 कितना निकलेगा 90 का। इसी प्रकार N लंब है L पर, यहाँ लिखा गया N perpendicular L, इसलिए एंगल 2 कितना निकलेगा 90 का। ठीक है, अब ध्यान से देखो, यहाँ पर एंगल 1 और 2 इक्वल हैं, 90 90 दोनों हैं, इसलिए यानी अतः एंगल 1 बराबर एंगल 2 के, क्यों, ये संगत कोण है, ये संगत कोण है। ठीक है, क्लियर है। और जब ये संगत कोण है तो ये दोनों रेखाएं भी एक दूसरे के क्या होंगी, समांतर होंगी, इसलिए M समांतर N होगा। ठीक है, ये प्रूव हो गया, ऐसे ही हमको प्रूव करना था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, तो अगला बच्चों सेक्शन सी अगली वीडियो में प्रोवाइड करूंगा। बाकी यहाँ पर आपको x की वैल्यू 4/3 इस बहुपद में रखना है, k का मान पता चल जाएगा। सेम यहाँ पर भी आपको a की वैल्यू √2 प्लस 1 रखना है यहाँ पर, तो ध्यान रखना ये भी आप असेसमेंट में कर रखे हो। चैप्टर 1 का क्वेश्चन है, तो सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं, सेम क्वेश्चन है, आप वहाँ से कर सकते हो। ये जितने भी क्वेश्चन आप देख रहे हो ये सभी क्वेश्चन आपके असेसमेंट के हैं, ध्यान से देखोगे तो वहीं पर आपको मिल जाएंगे, आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो। ठीक है, तो बाकी का सॉल्यूशन मैं अगली वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा। आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में। कहीं पर कोई डाउट है कमेंट कर सकते हो। Thank you for watching.